जो मेरा एक सिंपल सा उसमें जो लॉजिक था, जो आप लोग नहीं उनको बोलते हो, अगर मान लीजिए कि मैं हूँ, सपोज मेरा एक बेटा है, ठीक है, अब एक दूसरा बंदा जिसको मैंने पैदा नहीं किया है वो आके मेरे ऊपर क्लेम करे कि आप मेरे बाप हो, तो मैं तो उसको अपने अ, जो भी मेरी प्रॉपर्टी है उसमें से तो मैं हिस्सा उसको दूंगा नहीं, क्योंकि वो क्लेम कर रहे हैं। तो अहमदिया का जो मैंने पढ़ा है, देखिए अहमदिया हो गए या फिर ये जो आरएसएस हो गई, वो अंग्रेजों के वक्त की ही चीजें हैं। ये मुस्लिम लीडर जो उस टाइम होते थे, क्योंकि देखिए जो इंडिया पाकिस्तान जो भी बना वो नो डाउट अंग्रेजों की इसमें बहुत बड़ी चाल थी, वो उस चीज में मैं नहीं आना चाहूंगा। तो इन लोगों ने अहमदीज को खड़ा किया, ये उनका नाम मैं भूल रहा हूँ जो थे, ये अहमदी कादियानी जो भी थे, उनको पैदा किया कि मुस्लिमों के बीच थोड़ा सा फूट डालो और शासन करो वाला। उसी तरीके से हमारे जो ये थे, क्या नाम है, कौन, वीर सावरकर जी थे, ये अपना कि हाँ ठीक है, मैं हिंदुओं को आपके अ, मतलब अंग्रेजों के खिलाफ नहीं जाने दूंगा, मैं हर एक चीज करूंगा। तो ये लोग को पैदा किया गया। अब पैदा किया गया से क्या होता है कि वो जिस एरिया में रहते हैं उस एरिया के लोगों को काफी ज्यादा अपने ओर अट्रैक्ट कर लेते हैं। तो जो लोग उनको मानने वाले होते हैं फिर वो उसको मानते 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 वो एक जो आप लोग वर्ड बोलते हो ना कौम, उस कौम का शक्ल ले लेते हैं।
हम्म।
तो इन सब चीजों पे नहीं। और हाँ, शिया सुन्नी का मैं क्वेश्चन आपसे सर जानना चाहता हूँ। मैंने बहुत सारे वो पढ़े लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आया, प्लीज करेक्ट मी।
हम्म। जी जी।
मेरे एक्चुअली दो फ्रेंड हैं, मेरे ऑफिस ही में काम करते हैं। एक हैं वकार रजा, वो भाई साहब हैं शिया, और एक और साहब हैं वो हैं सुन्नी, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लंच टाइम पे जनरली ये लोग आपस में कभी कभार बहस हो जाती है इन लोगों में।
हम्म।
तो मुझे जो समझ में आया कि जो उनको बहस का जो मुद्दा होता है वो ये होता है कि आपके जो फर्स्ट खलीफा थे, वो जो वकार का पॉइंट ये होता है कि नहीं, अ, जो अ, ये थे, अ, क्या नाम है उनका, अ, अली, हजरत अली, वो जो थे
हम्म।
सीकर भाई, सीकर जी, सीकर भाई, खैर खैर देखिए अ,
उन, जी।
हम्म।
मुद्दे से हम हट रहे हैं थोड़ा। अ, जी आपने बड़े अच्छे पॉइंट बताए।
नहीं सर, मेरा ये इसी से पॉइंट से क्वेश्चन है।
हाँ, इनको इनको सैम भाई सैम भाई इनको ना एक बार रख लेने दें, क्योंकि वो बड़ी सिंसियर बात कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल से अगर वो रख लें तो उनको हो जाएगा, उससे काफी चीजें हल हो जाएंगी।
जी।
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 जी सीकर भाई रख लें, क्योंकि हम हम हमारी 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 असल में इशू उनके साथ है जो शिया सुन्नी को गलत रंग देकर islam के बारे में।
तो सर देखिए,
आप अगर जेन्युइन इख्तलाफ रखते हैं हम आपको बताएंगे, ऐसा कोई मसला नहीं है शिया सुन्नी का जिसके ऊपर हल ना पेश हो सके। अल्लाह के फजल से islam के जितने मसले हैं उस पर सोल्यूशन है।
नहीं नहीं, मेरा
आप पूछें पूछें करें बात।
सर मेरा कोई इख्तिलाफ नहीं है इसमें, मेरा कोई ये नहीं है कि ये, मैं बस समझना चाहता हूँ। देखिए मेरा जो है, जो मैंने वकार से भी मैं बात करता हूँ, शानू से भी मैं बात करता हूँ, तो ये दोनों लोग जब करते हैं, दोनों लोग अपना अपना पॉइंट रखते हैं, तो मेरा एक उसमें है कि हाँ ठीक है, बीच का जो रास्ता है ये है, लेकिन कौन सही है। ये बोलते हैं कि नहीं, जो अली हैं, हजरत अली हैं, उनको पहला खलीफा होना चाहिए था, लेकिन ये बोलते हैं कि नहीं, आ, ये मोहम्मद साहब ने, आ, क्या नाम था उनका, हजरत अबू बकर, फिर हाँ, फिर अ, उमर, फिर हज़रत उस्मान उसके बाद इनको किया।
हम्म। अबू बकर, अबू बकर।
तो ये जैसे शानू जो है वो जो बोलता है उनको वकार को जो बोलता है वो ये कहता है कि जो आपके जो थर्ड खलीफा थे उनका जब मर्डर किया गया, मर्डर इन द सेंस कि उनको जैसे आप लोग बोलते हैं ना शहीद किया गया, तो उस शहा, उस शहीद करने वाले में से जो फौजें थीं जिन लोगों ने शायद पत्थर से उनको मतलब मर्डर किया था, हाँ, तो वो जो जितने भी सैनिक थे वो लोग क्या किए कि अपने आप को बचाने के लिए वो हजरत अली की मतलब आर्मी ज्वाइन कर लिया उन्होंने, ठीक है।
जी, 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 जी। डिटेल छोड़ें, हाँ, डिटेल छोड़ें, स्किप करें आगे, हाँ। हुँ, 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 हुँ।
उसके बाद एक लड़ाई भी हुई, लेकिन पता नहीं उसके बाद उसकी ज्यादा डिटेल मुझे नहीं पता है। तो आप ये बताइए कि अगर ये बात सही है, अगर ये बात सही है या तो शानू अगर सही कह रहा है, तो जो शिया हैं, ठीक है, तो फर्स्ट तो ये हो गया कि वो अपने आप को बचाने के लिए उन्होंने क्या किया कि जो हजरत अली थे उनको ज्वाइन कर लिया, ठीक है।
हुँ।
और हजरत अली का ही एक होता है ना गुणगान करना कि नहीं आप ही पहले हैं, आप ही सब हैं, जैसे कि वो बोलता है कि उन, उनका जो आपका जो कलमा होता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह, तो उसके बाद भी वो कुछ अली उल समथिंग कुछ ऐड करते हैं।
हुँ।
तो आप मुझे दो चीज का सर जवाब दीजिए कि जैसे आप बोलते हैं कि पहला कलमा जो है वो islam के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है, तो अगर सुन्नियों के लिए जी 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 हम्म
आप ना पता है क्या कर रहे हैं? अभी मैं आपको रोकूँगा, अभी मैं रोकूँगा आपको। उसकी वजह ये है कि आप ना पूरी हिस्ट्री बयान कर और उनका इख्तिलाफ़ है ये फिर आप कलमा मेरा सवाल ये छोड़ दें उसको। मैं अब आपको ना सिंपल आपके सामने रख देता हूँ।
जी
वो जो इख्तिलाफ़ था ना, वो गुज़र गया है, वो हिस्ट्री था।
हम्म ठीक है।
ठीक है? हम उसको हिस्ट्री समझते हैं।
ठीक है।
हिस्ट्री का मतलब ये है कि उसमें जो इख्तिलाफ़ हुए मुसलमानों के, वो उनके अपने टाइम के थे।
हम्म जी
वो उस वक़्त हुए, उनका इख्तिताम हो गया।
जी।
हज़रत अली ने जो किया, उन्होंने ठीक किया। हज़रत अबू बकर ने जो किया अपने टाइम के मुताबिक ठीक किया रज़ी अल्लाहु अन्हुमा।
हम्म बिल्कुल
हज़रत उमर ने जो किया ठीक किया, हज़रत उस्मान ने जो किया ठीक किया। अपने टाइम के मुताबिक उनको जो बेहतर लगा उन्होंने किया, वो इंसान थे।
बिल्कुल
ठीक है?
हम्म हम्म
सिंपल। बाद में जो लोग इधर-उधर मुनाफ़िकीन आए, उनसे इख्तिलाफ़ है। उनके जो भी मामलात हुए वो भी हिस्ट्री का हिस्सा हैं।
हम्म
सबको पता है ये बहसें निपट चुकी हुई हैं।
हम्म
अब मामला इस जगह पर खड़ा है कि असल में मुसलमानों के इत्तेहाद के लिए हमें इन इख्तिलाफ़ात से आगे निकलकर हमें अपनी जो दीनी मामलात हैं ना, उनकी तरफ तवज्जो देनी है। ये इनका कोई दीन से ताल्लुक नहीं है।
हम्म
यानी उस उस तरह के जो आपकी इबादत कैसे होनी है, आपके अमाल क्या हैं, आपके मामलात क्या हैं, भाई ये, ये चीज़ है। अब वो जो लंच में बहस कर रहे होते हैं ना, तो उनको उनको भी कभी लाएँ स्ट्रीम में, ठीक है, कभी मुस्लिम्स की स्ट्रीम हो, तो उनको लाएँ भी, उनको भी समझाएँ कि इस बहस का कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म हम्म
ये बहसें इतने सालों से चल रही हैं, इसके ऊपर हाफ़िज़ इब्न हजर अस्कलानी ने अल-इसाबा के अंदर मौक़िफ़ एक दिया था कि सहाबा तीन तरह के लोग, एक थे हज़रत अली के साथ, एक हज़रत मुआविया के साथ और एक थे जो मिडल के अंदर थे इंसाफ की राय, जो मोतदिल थे। तो सारे सहाबा थे, सबने इख्तलाफ किया, सब इंसान थे, कोई मसला नहीं है। उनमें से जो बुरे लोग थे उनकी छांटी हो जाती है और वो छांटी हुई है तारीख के तहत, ठीक है। पर ये चीज़ है, मुसलमानों में आपस में इख्तलाफ हो सकता है, जंग भी हो सकती है। Quran की आयतें मौजूद हैं कि अगर आपस में दो मुसलमान लड़ पड़े, ग्रोह, दो ग्रोह आपस में लड़ पड़े तो उनमें सुलह कराओ, और जो सुलह ना कर रहा हो फिर उसके खिलाफ आपने खड़े होना है और हक के साथ खड़े होना है।
हम्म।
इख्तलाफ सिंपल।
हम्म।
आपको एक किताब रिकमेंड, मुझे नहीं पता उर्दू के उर्दू के अंदर तो वो है, मैं अपने दोस्तों को जो मुसलमान है खासतौर पे उनको रिकमेंड करूंगा, लाख इख्तलाफ सही मगर वो किताब बड़ी जानदार है, बहुत जानदार किताब है। डॉक्टर गुलाम जिलानी बर्क साहब की किताब है भाई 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 भाई, ठीक है।
हम्म। हम्म।
उसमें शिया सुन्नी के इख्तलाफ को ना उन्होंने कंपैरिजन करके बड़ा जबरदस्त न्यूट्रल एनालिसिस किया है और दलाइल की रोशनी में समझाया है कि शिया सुन्नी के इख्तलाफ को कैसे हल किया जा सकता है। भाई भाई, सिर्फ वो किताब पढ़िएगा, ठीक है जी।
हम्म।
भाई इतनी गुजारिश है, इन चीज़ों को छोड़ें, इनमें कुछ भी नहीं रखा हुआ। हम खुद इन चीज़ों को जिस तरीके से देखते हैं आपको नहीं पता, हमारे नज़दीक क्या डिटेल्स हैं क्या नहीं है, वो अलहदा चीज़ें हैं, ठीक है। मगर हम आ, हमारे वो मुसलमान भाई हैं, चाहे शिया हों चाहे सुन्नी, हमारे मुसलमान भाई हैं, हम उनके साथ नमाजें पढ़ते हैं, हम उनकी तकफीर नहीं करते।
जी।
अगर इल्ला ये कि कोई इतना गाली हो जाता है कि खुद शिया ने उनकी तकफीर की हुई है, ठीक है, जैसे कोई शिर्क कर रहा है या Quran की तनकीस करता है या किसी और मामलात में करता है, तो उनकी तकफीर खुद शिया के यहाँ मौजूद है, जो मोतदिल शिया हैं।
हम्म।
तो भाई इतनी गुजारिश है, ठीक हो गया प्यारे भाई, ये चीज़ है।
ठीक है, ठीक है सर।
बाकी जो आपने बातें बाकी जो आपने बातें की, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। न्यूट्रल हैं आप, ExHindu थे, आपसे बात करके बड़ा अच्छा लगा, बहुत कुछ सीखने को मिला, ठीक है। और
अ, सर दो दो पॉइंट और है मेरा, मैं क्वेश्चन नहीं कुछ कर रहा हूँ आपसे, बस बोलना है। पहली चीज सर, मैंने आपको मेल किया, आपने रिप्लाई किया, उसके बाद मैंने आपसे बुक्स मांगे, आपने उसके बाद कोई रिप्लाई नहीं किया सर, फर्स्ट।
ओ सॉरी, मैं यार मैं एक चीज़ बताऊं, I am really sorry सीकर भैया, स्टार्ट के अंदर ना मैं ईमेल का रिप्लाई किया करता था, अब आहिस्ता आहिस्ता इस तरह का मामला हो चुका हुआ है कि मेल्स की तादाद बढ़ती जा रही है, ठीक है।
हम्म।
तो मैं आपकी ना, मुझे याद है आपने किया हुआ है, मुझे पता है आपने किस नाम से भी किया हुआ है और आपने मुझे बताया।
जी।
मैं आपको वो बुक सेंड करनी है, मैंने मैंने सीरीज भी सेंड करनी है और मैंने आपको बुक भी सेंड करनी है, मुझे याद है, मुझे याद है आपकी बात, मैं आपको सेंड करूंगा।
जी। ठीक है सर, ठीक है sir. And second second thing sir, देखिए हम लोग इंडियन हैं, इंडियन Hindu थे, तो जो आप लोग जब अ, जैसे अभी आपने जो बोला उसमें से लास्ट की जो सेंटेंस आपने बोली ना, मुझे आधी बात समझ में नहीं आई।
अब हम्म,
तो थोड़ा सा कोशिश किया करिए कि अगर उर्दू ही चलिए बोलते हैं तो थोड़ा सा इजी उर्दू बोला कीजिए, जो इंडिया में ज्यादा जनरली जो चलते हैं। अब बहुत <laughs> चलिए ठीक है sir, thank you very much sir, thank you very much.
मैं कोशिश तो करता हूँ, कोशिश यही करता हूँ। हम्म, ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया,
Okay
Thank you, सभी कुछ सीखा।
बहुत शुक्रिया, thank you, thank you, thank you, बहुत शुक्रिया, thank you.
okay sir, okay sir, good night.
धन्यवाद।
शिया सुन्नी के इख्तलाफ पर बात चल रही थी। यकीनन ये एक लंबी स्टोरी है और एक लंबी तारीख़ इस्लामी का हिस्सा है। मुसलमानों को जिस चीज़ की तरफ तवज्जो करनी चाहिए वो ये है कि क्या वो माजी में जिएंगे या अपनी माजी की गलतियों से सीख कर मुसलमानों में इत्तेफाक और इत्तेहाद पैदा करके आज मुस्लिम सोसाइटी की तरक्की का सोचेंगे। ये बड़ा ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है इस तरफ तवज्जो करना। तो मेरी दोस्तों से गुजारिश है कि इस तरफ आएँ। अल्लाह ताला इन भाई को हिदायत दे। बिल्कुल दुआएं लोग नीचे कर रहे हैं, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। आगे चलते हैं जी, हमारे साथ नॉन मुस्लिम भाई जो मुझे नज़र आ रहे हैं उनको मैं देखता हूँ जो आ जाते हैं। राय साहब हैं, राय जी, राय साहब माइक अनम्यूट करें प्यारे भाई। राय भैया आप स्टेज पे हैं? ठीक है, शायद सो गए हैं।
शायद सो गए होंगे।
अ, माहीन तस्दीद, ये मुझे लग रहा है कि ये नॉन मुस्लिम है शायद। माहीन
मुस्लिम ही लग माहिन भाई कैसे हैं?
मुस्लिम है ना?
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम, मुस्लिम भाई हैं। अच्छा ज़रा यार आज ओहो, एक तो शोर भी बड़ा आ रहा है, मैं माज़रत चाहता हूँ, शोर भी बहुत आ रहा है। अच्छा जी, जो पीछे मुझे दोस्त नज़र आ रहे हैं वो सारे मुसलमान हैं और हमने नॉन मुस्लिम स्पेशल स्ट्रीम रखी हुई है। अगर कोई नॉन मुस्लिम आना चाहता है वो आ सकता है, हो सकता है स्टेज ज्वाइन करना चाह रहे हों, जगह उनके लिए बनती जाए, मैं जगह भी उनके लिए बना देता हूँ, वो आना चाहे तो आ सकते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ रखना चाहता हूँ, सनातनी हमारे दोस्त जो हैं वो बड़ी तादाद में आ रहे हैं। अब मज़े की बात ये है, आज चैप्टर टेन जो है सीजन वन उसका इख्तिताम हो रहा है, पाँच घंटे से ज़्यादा का टाइम हो चुका है। एक्स मुस्लिम्स नहीं आ रहे जिनके लिए ये प्रोग्राम है ओरिजिनली, जो चंदा खाते हैं, जो पैसे खाते हैं, ओरिजिनली वो थे। इनकी जगह पर सनातन दोस्त आ रहे हैं, कुछ अच्छे हैं, कुछ सारी बात है अगेंस्ट हैं। जो तो अच्छे हैं, अच्छे से मुराद ये है कि जो सब जिनको पता चल गया है कि एक्स मुस्लिम्स किस बुनियाद के ऊपर धंधा कर रहे हैं और उनका एजेंडा क्या है, चलो वो तो उनको तो समझ आ गया, वेरी गुड, वेलकम। और जिनको नहीं समझ आ रहा उनकी जो साइकी मेरे सामने डेवलप हुई है, क्योंकि आज जो है ना आखिरी एपिसोड है हमारी सीजन वन की, इसके बाद convince me to become an ex Muslim का चैप्टर जो है ये कुछ अरसे के लिए क्लोज हो जाएगा। इसका सीजन टू कब आएगा ये तो वक्त ही बताएगा। जिंदगी रही, सेहत रही, तंदुरुस्ती रही तो इंशाल्लाह इसका सीजन टू जो है वो एक अरसे बाद आएगा। मगर अगले टॉपिक्स जो हैं वो आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। मगर उससे पहले याद रखें, यहां सीजन वन खत्म हुआ है convince me to become an ex Muslim का, और गेस गेस कम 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 सैम स्टेलन भाई का चैप्टर स्टार्ट हो गया। सैम भाई की सीरीज है कि आपका धर्म जो है वो क्या islam से बेहतर है? चैप्टर 1 उसका आया भी रिसेंटली बुध को, ठीक है जी। तो जनाब उसका चैप्टर स्टार्ट हो गया है और वो सीरीज जो है इस वक्त ब्लॉकबस्टर होगी, टोटली डिफरेंट है और उसके अंदर आपको मुख्तलिफ कलर्स जो हैं वो देखने को मिलेंगे। उसमें सनातनी आ सकते हैं, क्रिश्चियंस आ सकते हैं, एक्स मुस्लिम्स आ सकते हैं, नॉन मुस्लिम्स जो हैं हर किस्म के वो आ सकते हैं। ठीक हो गया। तो अब आप ये मत कहिएगा कि यार ये सीरीज खत्म हो गई है तो अब हम क्या देखें। तो अब भाई सैम भाई को देखें, वेडनेसडे को सैम स्टैलन चैनल के ऊपर इंडिया टाइम साढ़े नौ बजे, और आहिस्ता आहिस्ता टाइम पीछे आ जाएगा क्योंकि सर्दियां आ रही हैं तो टाइम आहिस्ता आहिस्ता पीछे आएगा, मगर अभी साढ़े नौ बजे हर बुध को एवरी वेडनेसडे वो स्ट्रीम हुआ करेगी।
साढ़े नौ।
उसका चैप्टर्स वाइज वो चलेंगे। आपको इससे बेहतरीन कंटेंट सैम भाई की स्ट्रीम के अंदर मिलेगा। आपको वहाँ हम भी कभी-कभी नजर आ जाएंगे, वहीं हजरत भी आ जाएंगे, Qaiser भाई भी आएंगे, मुख्तलिफ स्पीकर्स जो हैं वहाँ आपको दिखाई देंगे इंशाअल्लाह।
इंशा
तो आपने वहाँ ज़रूर आना है। इसके अलावा मेरा आगे क्या प्लान है, अब जो इस सीरीज की वजह से कई टॉपिक्स जो पेंडिंग जा रहे थे उन टॉपिक्स के ऊपर दोस्तों बात होने वाली है। उन टॉपिक्स के ऊपर मिसाल के तौर पर एडम सीकर जो है वो एक लंबे अरसे से बोंगियां बखेर रहा है, नेशनल टीवी पर जा बैठे हैं।
हुँ।
तो जैसे हमने आज आपको देग का एक चावल चेक करवाया है कि एडम सीकर जो है वो मुसलमान था ही नहीं, जो आज अभी जुड़े हैं उनके लिए मैं दोबारा वो वीडियो प्ले करता हूं, जरा दोबारा सुने कि हमारा अगला टॉपिक क्या होने वाला है।
हुँ।
जरा सुने एक मिनट की वीडियो।
तो जब हम Quran को रेवलेशन ऑर्डर से पढ़ते हैं तो चीजें बहुत डिफरेंट नजर आती हैं जो आपको इंडियन मौलवीज नहीं बताते। पाकिस्तानी मौलवीज काफी हद तक आपको बता देते हैं क्योंकि वो पावर के अंदर है और जुमे के खुतबे में आपको बहुत सारी चीजें मिल जाती हैं। तो this is the start of my journey, जहां पे मैंने रेवलेशन ऑर्डर के साथ Quran को पढ़ना शुरू किया। एक ऐसी कंट्री में जहां पे मैं माइनॉरिटीज में था, एक ऐसी कंट्री में जहां पे मैं माइनॉरिटीज में था, एक ऐसी कंट्री में जहां पे मैं माइनॉरिटीज में था, एक ऐसी कंट्री में जहां पे मैं माइनॉरिटीज में था। And things started to become very different.
Adam, आपने कितने वक्त तक, अगर मैं आपसे जानूं, क्योंकि जितने वीडियोस आपके हम देखते हैं जिन प्लेटफॉर्म्स पर, तो उससे पता चलता है कि आपको Quran की हदीस की एक अच्छी नॉलेज है, तो आपने कितने वक्त तक प्रैक्टिस किया, स्टडी किया islam को?
मैंने देखिए बचपन से ही क्वाइट फ्रैंकली सातवीं आठवीं साल में मैंने अपनी एज के सात आठ एज में मैंने नमाज शुरू किया।
जिस देश में ये माइनॉरिटी के अंदर था वो देश तो पाकिस्तान है। पाकिस्तान में मुस्लिम माइनॉरिटी में नो वे, पाकिस्तान में तो मुस्लिम मेजॉरिटी में है।
अब उस देश के अंदर ये कह रहा है मैं माइनॉरिटी में था जब मैंने पढ़ना शुरू किया Quran को, रेवलेशन वाइज मैंने पढ़ना शुरू किया, रेवलेशन के ऑर्डर में पढ़ना शुरू किया, तो तब मैं माइनॉरिटी में था उस मुस्लिम के अंदर, उस उस मुल्क के अंदर, ऑब्वियसली पाकिस्तान, पाकिस्तान से इसका ताल्लुक। सात आठ साल की उम्र से कहता है मैं नमाज पढ़ रहा हूं, बारह साल की उम्र मैंने पढ़, तो ये माइनॉरिटी में कब गया? पढ़ने से पहले गया या पढ़ने के बाद गया? क्योंकि बोल तो ये रहा है कि पढ़ने से पहले ही ये माइनॉरिटी में था। क्या मतलब है? चे माना दारत? सवाल बहुत बड़ा है। और ये शातिर मक्कार अय्यार पकड़ा गया है और इसकी ये लुंगी मेरे हाथ आ गई है और मेरा चैलेंज है एडम सीकर को, चैलेंज यसू की कुत्ती को, दम है Awaz-E-HAQ पे आ जाओ, दम है न्यूट्रल प्लेटफॉर्म पर आ जाओ, तुमसे डिबेट करने को तैयार हूं, आ जाओ, हम साबित कर देंगे। ये अंडरवेयर उतार, पब्लिक पहचान जाएगी तू कौन है। हाँ जी,
आमिर भाई मुझे ये शक हो रहा मुझे ये शक हो रहा है कि कल के दिन वो आके ये ना बोल दे कि मैं 1940 की पैदाइश है मेरी या फिर मेरे वालिद इंडिया के थे।
बात <laughs> ये ये हो सकता है, ये बड़ी बात है, ये हो सकता है। अब ये ना ये कहीं कह दे कि जनाब चूंकि मैं किसी ऐसे देश के अंदर था जिस वक्त मैंने ये बात किया उस वक्त, यानी जो भी ड्रामा कर सकता है ना, जो भी ड्रामा, ये कवर नहीं हो सकता।
<chuckles>
और दोस्तों, दोस्तों अगर ये क्रिश्चियन ही था जो कि हकीकत है, क्रिश्चियन मिशनरीज को किस तरीके से प्लांट किया जाता है, अगला प्रोग्राम एडम सीकर के बीइंग क्रिश्चियन मिशनरी के मैं एक्सपोज करूंगा और आपको बताऊंगा कि क्रिश्चियन मिशनरीज किस तरीके से काम करती हैं इंडिया के अंदर।
नहीं हो सकता।
और जब आपको ये पता चल गया कि ये क्रिश्चियन ही था शुरू से, तो दोस्तों वो वीडियोस जिसमें इसने नंगी गालियां हिंदुओं के खुदाओं को निकाली है, जिसमें ये कहता था कि जनाब मैं तो पाकिस्तानी मुस्लिम था, मुझे तो सिखाया ही ये गया था, भांडा फूट गया।
हुँ। हुँ।
और जितना चंदा इसने ExmUslim होने के नाम पर खाया, सारा ही भांडा फूट गया। काम तमाम, काम तमाम। एडम सीकर
और आमिर भाई अभी एक पॉइंट है देखिए कि ये अपनी स्ट्रीम में बोला था कि मैं हिंदूज़ को लाऊँगा टेस्टिमनी विटनेस के तौर पर, अभी तक क्यों नहीं लाया?
हाँ, अभी तक नहीं लाया। एग्जैक्टली उस वीडियो के अंदर ये कहता है कि christianity के अंदर कोई कास्ट सिस्टम नहीं है और मैं टेस्टमनी के लिए कई ऐसे हिंदूज को लाऊंगा कि जिन्होंने christianity को कबूल किया है। किधर है वो? लेके आओ, हमें भी तो पता चले।
लेके आओ।
एग्जैक्टली। नहीं जी, हमारे साथ हुमा साहिबा हैं गालबन, या बंदे हैं मुझे नहीं पता, इनको लेते हैं और फिर हमारे साथ कुछ दो आ, सनातनी भाई हैं उनको लेते हैं।
जी।
जी हुमा।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। आप मुस्लिम हैं जी सिस्टर हमारी?
जी, अल अल्हम्दुलिल्लाह I am Muslim and I am from Australia.
माशाअल्लाह, गुड।
और I am lucky कि आपका जो टाइमिंग्स हैं वो बहुत लेट होती हैं और लकीली आज मैंने जॉइन किया है आपके प्रोग्राम को और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं निकलती हैं।
जी, जी।
आप, सैम भाई और मुफ्ती साहब और कैसर भाई और हमारी वुमेन्स विंग्स तो ऑलरेडी है माशाअल्लाह।
लव। हम्म।
और आप लोगों के जो प्रोग्राम आजकल हो रहे हैं उनका रिएक्शन बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है और ये जो सनातनी है, आई थिंक कि जो कुछ आप कर रहे हैं इनका रिएक्शन तो वैसे तो ExmUslim उनको जवाब देना चाहिए था, लेकिन सनातनियों का बहुत बुरा हाल हो रहा है और I think कि आपको इस चीज़ को कंटिन्यू ही रखना चाहिए, क्योंकि हमारे बहुत से अ, भाई आते हैं, वो कहते हैं कि आप लोगों को पोलाइट होना चाहिए, आप लोगों को ये सब कुछ इनके साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोगों को एहसास होना चाहिए।
हम्म। जी, जी, जी।
जब ये दूसरों के बिलीफ्स पर और उनके जो अ, हमारे प्रॉफिट के लिए जो कुछ बोलते हैं, तो इनको अब जब ये इन पर आई है तो अब इनको इस चीज़ का एहसास ज़रूर होगा। अच्छा, अ, एक चीज़ आपसे पूछनी थी।
हम्म।
अ, मुफ्ती साहब को भी ईमेल किया हुआ है, लेकिन I know कि वो बहुत बिज़ी हैं, जैसे कि आपने भी बताया कि बहुत ज़्यादा ईमेल्स होती हैं तो आप लोग कुछ उनको चेक नहीं कर सकते।
जी, जी। हम्म।
अ, यहाँ पर अ, कुछ हमारे फ्रेंड्स हैं जो कि अ, मुस्लिम होना चाह रहे हैं और उनके लिए कुछ आप रेकमेंड करें कोई ऐसी अ, बेहतरीन इंग्लिश में अ, Quran की तफसीर और ट्रांसलेशंस और कुछ बुक्स अगर आप बता दें तो बहुत बड़ी मेहरबानी होगी कि बहुत मैंने इस बात पर ये ईमेल भी किया हुआ है मेरे सन ने, क्योंकि उनके फ्रेंड्स हैं, तो ये तो एक खैर का, खैर का काम है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। माशाअल्लाह, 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 बेहतरीन।
और आपसे इसी
उन्होंने आपके जो आपके जो सन हैं उन्होंने वो ये टाइटल दिया था, यानी ये सब्जेक्ट डाला था कि भाई इस वजह से हम ईमेल कर रहे हैं?
जी। पहले जो ईमेल की थी उसमें तो नहीं डाला था, लेकिन फिर मैंने यही कहा था कि ये सब्जेक्ट में ये लिख दो।
हम्म, मैं मैं रिमाइंड करवा दूंगा नंबर एक, और नंबर दो, अ, आपको ना ईमेल, अगर आपके पास को पेन है अभी या आपके पास फोन है साइड पे जिस पे आप लिख सकें?
Just a minute.
हम्म।
जी जी, अब है मेरे पास।
ठीक है, मैं आपको मेल एक दिखा रहा हूँ, अगर यहीं पे मुझे नजर आ जाती है तो ठीक। अच्छा जी, अ, लिखें आप E L A
E L A
I N
I N
triple A
yes triple A
one
one
at the rate Gmail dot com.
At
Gmail dot com.
Gmail dot com.
जी, मेरे लिए रिपीट कीजिएगा ज़रा।
Yes. E L A
hmm.
I N triple A one at Gmail dot com.
hmm. hmm, hmm. ठीक है, आपकी स्क्रीन पे भी आ गई है, ठीक है ना? अच्छा, ये ये है अलीना सिस्टर की ईमेल जो वुमेन विंग को देख रही हैं।
Ah, yes.
इसमें ये होगा एक तो अ, बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि बिज़ी भी होते हैं और बाज़ औक़ात ये होता है कि आप कंफर्टेबल भी होते हैं ना, ठीक है ना?
Oh yes.
ऑब्वियसली हम अच्छे से चीज़ों को रख सकते हैं। अलीना सिस्टर को आपने करनी है मेल और आप अपना प अब सिस्टर हैं ऑब्वियसली तो आप अपना पर्सनल नंबर भी दे सकती हैं, उसमें तो कोई मसला नहीं।
Hmm, hmm.
तो आपने दे देना इनको नंबर।
Yes.
जब आपकी अलीना सिस्टर से बात हो जाएगी तो मैं जो कंटेंट होगा, जो उससे रिलेटेड है न्यू मुस्लिम्स के लिए या लर्निंग अंडर प्रोसेस जो मुस्लिम्स होते हैं, उनसे रिलेटेड जो कंटेंट होगा ना, जो बुक्स हैं, जो आर्टिकल्स हैं, कोई वेबसाइट्स हैं, कोई वीडियोज़ हैं, वो हम फिर आपको फॉरवर्ड करवा देंगे अलीना सिस्टर के ज़रिए, ठीक है?
Right. Hmm. जी। हुँ। हुँ, हुँ। Thank you, thank you so much और अल्लाह आप सबको अ, सेहत तंदुरुस्ती दे और आप अपने इस मिशन में लगे रहें और अल्लाह आपकी अ, बल्कि मैं कह रही हूँ कि जैसे कि आप ही के वसीले से अल्लाह जो जिनके लिए हम ये बुक्स माँग रहे हैं या जो कुछ भी आपसे अ, मैं कह रही हूँ, बस अल्लाह करे कि वो उस राह रास्त पर आ जाए।
आमीन। हुँ। आमीन, आमीन। अच्छा मुझे ये बताइएगा जिनका आप बता रही हैं जो islam सिर्फ़ जस्ट फॉर जनरल नॉलेज आप मुझे ये बता दें जो islam कबूल करना चाह रहे हैं वो पहले किस अ, religion से हैं?
एक्चुअली अ, यहाँ तो आपको पता है कि मिक्स भी मैरिजेज़ हो रही हैं ये वो अ अ, their uh, parents are Buddhist.
हुँ, हुँ। ओह! Okay, ठीक है।
Okay, but they are they have no uh, religion now at the moment.
हुँ, हुँ। हुँ।
वो खुद किसी religion को फॉलो नहीं कर रहे, लेकिन उनके पेरेंट्स जो हैं वो बुद्धिस्ट हैं।
हुँ, हुँ। ठीक है। ओके, तो जो कबूल करना चाह रहे हैं ऑब्वियसली ऑब्वियसली वो islam की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, islam अपील कर रहा है उनको।
अ, हाँ, अगर मैं ये अ, अलीना बहन से सारी डिटेल कर दूँ, थोड़ा-सा ये पर्सनल भी है मेरा।
ये बेहतर है, ये ज़्यादा बेहतर है। हाँ, ज़्यादा बेहतर है। ये अच्छा किया आपने।
क्योंकि बाहर आपको पता है मुल्कों में थोड़े मसले होते हैं कि बच्चों की शादियाँ ये वो तो फिर पेरेंट्स तो इस चीज़ पर कहते हैं कि muslim हो तो बेहतर है।
हुँ।
तो इस तरह का कुछ मसला है तो उस वजह से मैं आपसे अ, बात करना चाह रही थी।
नहीं, नहीं, बेहतर है। ज़रूर, ज़रूर, ज़रूर आप सिस्टर से करें ज जो चीज़ प्राइ ऑब्वियसली कुछ सेंसिटिव इश्यूज़ होते हैं, प्राइवेट हैं और फिर कुछ ऐसी बात है कि कुछ चीज़ें एक एनवायरनमेंट में की जाएँ तो वहीं बेहतर होती हैं, ये ज़्यादा बेहतर है।
एग्ज़ैक्टली, एग्ज़ैक्ट
चीज़ें समझ भी आती हैं और आप उनके लिए अच्छा सॉल्यूशन भी सोच सकते हो।
या एग्ज़ैक्टली।
ठीक है। ज़बरदस्त हो गया। सिस्टर आपने जो दुआएँ दी हैं, ये दुआएँ ही हमारी एनर्जी हैं। आप यकीन करें इन दुआओं की वजह से आप 5 घंटे और मैं स्ट्रीम कर सकता हूँ। ठीक।
आप यकीन करें मुझे सिर्फ़ अ, आधा घंटा हुआ है कि मैंने ज आपकी स्ट्रीम देखना शुरू की है। टाइमिंग्स बहुत लेट हो जाती हैं तो फिर उस वजह से मैं कभी भी जॉइन नहीं कर पा रही थी और जैसे ही मैं मैंने ज- देखा आपकी स्ट्रीम को तो उस वक़्त मुफ्ती साहब जा रहे थे, उन्होंने अल्लाह हाफ़िज़ किया हुआ था। तो फिर लकीली अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे से कोशिश लगी हुई थी मेरी कि आज अल्लाह ने कबूल कर ली।
जी, जी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह आपको जज़ाए ख़ैर दे और मुफ्ती साहब की स्ट्रीम होती है संडे को और अगर आप वहाँ कभी ट्राई करना चाहें तो ज़रूर कीजिएगा, सवाल वगैरह ठीक है।
हुँ, हुँ।
वैसे सिस्टर की स्ट्रीम होती है फ्राइडे को, इस मंडे को भी हो रही है, तो सिस्टर्स की स्ट्रीम में भी जब मौका मिले, यानी ऑब्वियसली आप ऑस्ट्रेलिया से हैं तो टाइम अगर मैनेज हो जाए तो ज़रूर आती जाती रहा, यानी अपनी एक्टिविटी ज़रूर रखें। मैं आपको एक बात बताता हूँ, हम लोग जो जी।
मैं मैं आपकी कोई आप सारा जो आपकी अ, ईमान यूनियन है, मैं किसी की भी स्ट्रीम मिस नहीं करती, रिपीट ज़रूर देखती हूँ मैं।
हम माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला इस जज़्बे को सलामत रखे और इसी तरह एक्टिव रहें।
हाँ।
मुझे ये चीज़ की खुशी है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा और यकीन करें खून बढ़ जाता है इस चीज़ से कि जब हमारे कंटेंट से लोग सीख कर और उसका आगे इस्तेमाल करें। देखिए, इसी तरह ही है ना, हमने जनरेशन को ट्रांसफ़र कैसे करना है या अपने जो कंटेम्पोरेरी हमारे जो लोग हैं, उनके पास कैसे इन्फॉर्मेशन ट्रांसफ़र होगी कि जो हम बता रहे हैं उसको वो नोट करें, सीखें, उससे आगे दावत दें।
जी। हुँ।
ये चीज़ हो सकती है।
बिल बिल्कुल।
तो ये बहुत ज़रूरी है। अल्लाह आपको जज़ाए ख़ैर दे।
जी, जी।
बहुत अच्छा लगा।
Thank you, thank you.
बहुत अच्छा, thank you.
अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे। बहुत-बहुत शुक्रिया।
आमीन, आमीन, आमीन। जज़ाकल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी सिस्टर थी ऑस्ट्रेलिया से अल्हम्दुलिल्लाह जी, सैम भाई, ऑस्ट्रेलिया से बहनें, भाई दुनिया के कोनों-कोनों से और दुनिया के एजेस से, किनारों से अल्हम्दुलिल्लाह लोग सुन रहे हैं, बड़ा अच्छा लगा और इस चीज़ की खुशी है कि अल्हम्दुलिल्लाह टाइमिंग इतनी हो गई कि उनको मौका मिल गया।
जी, अल्हम्दुलिल्लाह।
ये बहुत अच्छा लगता है।
हुँ।
यानी किसी की किसी की बात करने का मौका मिल जाए और वो बात कर पाए, अपनी बात रख पाए, ये बड़ा ज़रूरी है। तो अल्लाह ताला इनको जज़ाए ख़ैर दे, इसी तरह कायम दायम रखे और हम लोगों को भी अ, वसीला बना दे कि लोगों को सीखने का, समझने का अगर कोई ज़रिया बन जाता है, तो मिल जाए उनको मौका।
जी। आमीन। आमीन।
यार ये बंदा फिर आया बैठा हुआ है पीछे, इसका क्या करें? हुँ।
<chuckles>
इन इनको इनको मिस करवाते हैं, इनको बैठने दें। एक मुस्लिम दोस्त आ गए हैं, आखिरी कॉलर हैं आज के प्रोग्राम के, उसके बाद हम कंक्लूड करेंगे। ले लेते हैं, मोहम्मद बिन अयाज़ हैं। मोहम्मद बिन अयाज़ भाई, जी।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम सलाम प्यारे भाई। आपका लकी ड्रॉ निकला सर, नॉन मुस्लिम स्ट्रीम में आपकी कॉल लग गई है, आखिरी।
जी। नहीं, मैं बहुत देर से बैक स्टेज में बैठा हुआ था। मैंने एक्चुअली क्या है कि बस मुझे अ, ये समझ लीजिए येस्टरडे मैंने आपका चैनल देखा है।
ठीक है।
और ये रीजन ऐसा बना कि ये जो एडम सीकर की बात कर रहे हैं ना आप, ये यूट्यूब पे अभी बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है।
जी।
तो मैं उसका मैंने देखा क्या चीज है ये, कौन सी मखलूक पैदा हो गई दुनिया में।
हुँ।
तो जब देखा तो फिर मैं पीछे पड़ गया। मैंने कहा यार कोई तो होगा इसको इसको बीट करने वाला, तो माशाल्लाह फिर आपका चैनल मिला मुझे कल।
हम्म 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 माशाअल्लाह
तो मैंने देखा, मैंने कहा आमिर भाई बहुत ज़बरदस्त आप काम कर रहे हैं, आप सब लोग, सैम भाई और जितने भी मुफ्ती साहब इसमें जुड़े हुए हैं, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। मैं एक्चुअली ओमान में रहता हूँ।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ठीक।
जी, मैं ओमान से बराह रास्त हूँ अभी आपके सामने, और इस टाइम हो रहा है ओमान में दो बज के पंद्रह मिनट।
ओहो हो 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 माशाअल्लाह
अल्हम्दुलिल्लाह।
जी हाँ, रात के।
माशाअल्लाह, क्या बात है।
और इंशाअल्लाह मैं भी आ, इस मुहिम में जो है ना हिस्सा लूंगा, और मैं ये सोच रहा हूँ, I want to decided that कि मैं इसको यहाँ पे कुछ ऑर्गेनाइजेशन है जो islam Islamic point of view से काम करती हैं, मैं इसकी शिकायत मैं वहां दर्ज करूंगा इस आदमी की।
माशाअल्लाह। नहीं सर, शिकायत शिकायतें तो दर्ज हो गई, शिकायत दर्ज हो गई, मेरे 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 रजिस्टर में शिकायत आ गई।
जी हाँ।
अब तो होगी छतरौल, इंटेरोगेशन का टाइम आ गया।
नहीं नहीं, बिल्कुल होगी, और हम भी आपके साथ हैं। जो लोग कहते हैं ना कि मुस्लिम का जो आजकल फंडा है कि मेहंदी अलैहिस्सलाम आएंगे और ये होगा वो होगा, भाई मैं ये कहता हूँ कि मेहंदी अलैहिस्सलाम आएंगे, जब आएंगे आपने ये बताओ तैयारी क्या की है उनके आने की, तो तैयारी तो ऐसी होगी ना।
जी। हम्म हम्म ठीक है, जबरदस्त। हम्म बिल्कुल बिल्कुल, तैयारी तैयारी करनी है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ठीक हो।
ये बिल्कुल तैयारी करनी है। माशाल्लाह मुझे मतलब बहुत जबरदस्त, मतलब ये कहना चाहिए कि बहुत जबरदस्त आपका मतलब लाइव, इतना मैंने हसीन लाइव मैंने कहीं नहीं देखा जो मतलब इंसान के सवालात के जवाबात उसके रूबरू होके दे रहा है ना, ये बहुत बड़ी चीज है भाई, बहुत बड़ी चीज है।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला सबको तौफीक दे और सबके काम कबूल फरमाए। और अच्छी बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिले। मैं आपको बताता हूँ, मैं बड़ा इमोशनल हुआ था, एक बंदे की मुझे ईमेल आई, मैं अक्सर जिक्र भी करता हूँ, अब मुझे नहीं पता वो बंदा गायब हो गया, एक ही दफा उसकी ईमेल आई है, उस बंदे ने मुझे लंबी ईमेल भेजी, स्टार्ट का टाइम है जब मैंने सात एक महीने पहले एडम सीकर के बारे में कोई बात वगैरह की, तो वो मुझे ईमेल करके कहते हैं आमिर भाई आपको नहीं पता कि मैं एडम सीकर को सुनकर ना, या मैं लाइव बात कर रहा हूँ, कि मुझे इस बंदे के झूठ, इस बंदे की जुबान और इसके झूठ और ये जो ऑल बॉल बकता है islam को, मुझे इतना दुख होता था इससे कि इसकी जुबान को पकड़ने वाला कोई नहीं है, कोई इसको बताने वाला कोई नहीं है।
जी। जी जी भाई। जी हाँ।
तो मैं अल्लाह ताला से तहज्जुद में दुआ करता था कि या अल्लाह हमारे लोगों में भी कोई ऐसा बंदा तू अपॉइंट कर, यानी वो उनकी अपनी ईमेल थी, वो मेरे पास आज भी पड़ी है, मैं जब देख, क्योंकि वो जो लिखा है इतने दर्द से उसमें और इतने इमोशन उसमें सिंसेरिटी है, तो मुझे इतना मजा आया उसको पढ़ के।
जी जी।
तो वो कहते हैं कि मैंने अल्लाह ताला से।